हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Indian Coast Guard Navik GD, DB और यांत्रिक के सभी बच्चों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को, कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी को। यहाँ पे हम किन किन टॉपिक्स के बारे में, किन किन जानकारी के बारे में यहाँ पे आपको बताने वाले हैं, वो आपको सादा सीधा सीधा आपको दिख रहा होगा आपके स्क्रीन पर, आपके थंबनेल पे भी, जो आप थंबनेल जिसको आप क्लिक कर कर यहाँ पे आए हैं, सेम टू सेम उसी इन्फॉर्मेशन को पूरा यहाँ पे हम आपको बताएंगे, पूरा कंप्लीट डिटेल्स में, पूरा कंप्लीट डिटेल्स में। पहला इन्फॉर्मेशन रहेगा बच्चे स्टेज टू का admit card और एग्जाम कब होगा। देखिए बच्चे, वीडियो बड़ा ही होगा, वीडियो बड़ा ही होगा, बिल्कुल बड़ा होगा। वीडियो भले बड़ा हो जाए बच्चे, लेकिन आपको जानकारी जो मिलेगी बिल्कुल सटीक जानकारी और बिल्कुल कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ से आपको दिया जाएगा। स्टेज टू का जो admit card होगा वो कब होगा, आपका कब आएगा और वो आपको एग्जामिनेशन कब होगा, ठीक है। फिजिकल में आपका क्या करने वाले हैं, यानी फिजिकल में आपका क्या करना होगा, आपको वहाँ पे कैसे कैसे फिजिकल लिया जाएगा, इन सभी के बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ Inconsistent performer क्या होता है, इसके बारे में यहाँ पे हम बात करेंगे। बहुत सारे बच्चों का प्रॉब्लम था, बहुत सारे बच्चों ने आज भी हमें मैसेज किया था कि सर ये सत्तर परसेंट वाला क्या चक्कर है, Inconsistent performer वाला क्या चक्कर है, उसको थोड़ा सा अच्छे से क्लियर करके बताइए। तो आइए यहाँ पे बच्चों हम आपको हर एक चीज़ को, हर एक पॉइंट्स को क्लियर करके बताते हैं, ताकि आपको क्या हो, किसी भी प्रकार का डाउट ना रहे, ठीक है। चलिए हम आपको ये भी बताएंगे बच्चे, इस वीडियो में कोशिश करेंगे बताने का, नहीं तो देखेंगे कि वीडियो बड़ा हो जा रहा है तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि स्टेज टू, स्टेज टू के admit card आने से पहले, स्टेज टू के admit card आने से पहले बच्चे आपको कौन से डॉक्यूमेंट जमा करने पड़ते हैं Coastguard के कहे, कहे जाने के अनुसार, और आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट आप वहां पे लेके जाते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि स्टेज टू के जो admit card आते हैं, उस admit card को प्राप्त करने से पहले, उस admit card को लेने से पहले आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट इंडियन Coastguard के साइट पर आपको अपलोड करने होंगे, जो कि इंडियन Coastguard आपको खुद बताएगा आपके फर्स्ट फेज के, आपके फर्स्ट स्टेज के Result आने के बाद, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम आपको उन सभी डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता देंगे और फिर जैसे ही आपको अपलोड का सेक्शन वहाँ पे फर्स्ट एग्जाम के बाद आएगा, आपको Result आने के बाद, तो वहाँ पे आपको डालना रहेगा। तो पहले से इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आप तैयार करके रख लीजिएगा। और आपको नेक्स्ट वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि आपको वहाँ पे स्टेज टू में कौन से कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं। दोनों अलग बातें हैं बच्चे, आपको कौन से डॉक्यूमेंट पहले अपलोड करना है और कौन से डॉक्यूमेंट वहाँ पे लेकर जाने हैं, ठीक है। चलिए हम आइए बात करते हैं इन सभी चीज़ों पर यहाँ पे। तो वीडियो पे बने रहिएगा, कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिएगा, एक पॉइंट भी नहीं मिस कीजिएगा बच्चे, क्योंकि आप लोग वीडियो पूरा नहीं देखते हैं, मिस करते हैं और फिर क्वेश्चन पूछने लगते हैं नीचे बच्चे। तो बच्चे और भी काम होते हैं आपके लिए, और भी बहुत सारे लेक्चर्स अरेंज करना पड़ता है, इस कारण वहाँ पे बिजी रहते हैं, तो सभी बच्चों का जवाब देना बच्चे पॉसिबल नहीं हो पाता है। लेकिन हम फिर भी बच्चे अभी हम आपको कोई आपको ऐसा चैनल पे नहीं मिलेगा कि आपके हर एक बच्चों का कमेंट का जवाब मिले। यहाँ पे आपको 95% कमेंट का जवाब हम बच्चे को देते हैं ताकि क्या हो, उनका डाउट क्लियर हो सके। लेकिन हम आपको हमेशा बोलते हैं कि आप हमारे वीडियोस को कंप्लीट देखिए, हमारे वीडियोस को कंप्लीट देखिए और उसके बाद जब डाउट रहे तब आप क्वेश्चंस पूछिए। आपको वीडियोस देखने के बाद आपको कोई डाउट नहीं रहेगा, इतनी इस बात की गारंटी है, ठीक है। आइए तो बढ़ते हैं यहाँ पे वीडियोस की ओर। पहला है आपका स्टेज टू admit card और एग्जाम इन्फॉर्मेशन। स्टेज टू का admit card और उसके एग्जामिनेशन के इन्फॉर्मेशन कब आएंगे, क्या होंगे, कैसे कैसे होंगे, क्या होंगे, आपको यहाँ पे हम बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा पहला चीज़ कि जो आपका मीड, आपका जो नाविक जीडी है, नाविक जीडी है बच्चे, और आपका नाविक डीबी और यहाँ पे यांत्रिक आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या है कि स्टेज वन, स्टेज वन और स्टेज टू क्या है बच्चे, स्टेज वन है और स्टेज टू है, ठीक है। स्टेज वन और स्टेज टू, यहाँ पे स्टेज थ्री और फोर है, तो यहाँ पे स्टेज थ्री और फोर की बात नहीं करेंगे, सिर्फ स्टेज टू की बात करेंगे, थोड़ा सा स्टेज वन की। देखिए यहाँ पे स्टेज वन की बात करते हैं तो स्टेज वन का मिड मार्च और आपके एंड मार्च के आसपास आपका एग्जामिनेशन कंप्लीट हो चुका है, बोथ आपके जीडी, डीबी और यांत्रिक सभी के लिए, तीनों के लिए। तो जो आपका टेंटेटिव डेट्स है एग्जामिनेशन का स्टेज टू का, तो इनका जो एग्जामिनेशन होने का चांसेस है बच्चे, इन, इनका एग्जामिनेशन होने का चांसेस है इंड अप्रैल या फिर आपके मई के स्टार्टिंग में, इंड अप्रैल में या फिर आपके मई के स्टार्टिंग में, समझ रहे हैं, इंड अप्रैल में या फिर बच्चे मई के स्टार्टिंग में। यहाँ पे देखिए इंड मई और इंड अप्रैल और मई के स्टार्टिंग में, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से आपको तीनों का यानी यांत्रिक और आपके डीबी, जीडी, यांत्रिक सभी को एक ही जैसे एक ही जैसे चांसेस बनते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपके एग्जामिनेशन के डेट हो गए कि हाँ आपको अब लगभग आपके इंड अप्रैल और आपके अर्ली मई यानी स्टार्टिंग के मई में ही आपके एग्जामिनेशन होने के चांसेस है। तो एक इन्फॉर्मेशन आपको हमने दिया कि इस स्टेज टू का जो आपका एग्जामिनेशन होगा वो कब होगा, ठीक है। अब इसकी बात करेंगे admit card की, तो admit card यहाँ पे सिंपली कहा गया है कि जो आपका फर्स्ट स्टेज का admit card होता है वो आपके या आपका जो सेंटर होता है फर्स्ट स्टेज के एग्जामिनेशन आपके जो admit card होंगे, आपका जहाँ पे भी एग्जाम होगा उसका जो सेंटर होगा वो आपके दस दिन पहले आपको बता दिया जाएगा। फर्स्ट एग्जामिनेशन के admit card और कह सकते हैं उसका जो आपका सेंटर जहाँ पे पड़ेगा वो आपको दस दिन पहले बता दिया जाएगा, और उसका जो एग्जाम admit card निकलेगा वो आपके एग्जामिनेशन से तीन दिन पहले निकलेगा, ठीक है। तो सिमिलरली क्या है आपके स्टेज टू के में भी यही कंडीशंस होते हैं, आपके admit card जो होते हैं एग्जामिनेशन से दो तीन दिन पहले आपको वहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। तो देखिए ये सभी आपके होते हैं कि admit card कब मिलते हैं और admit card किस कंडीशंस में मिलते हैं, इसको हम अब जानेंगे कि admit card आपको किस कंडीशंस में Coastguard प्रोवाइड करवाता है। और ये बेहद ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, बच्चे जान लीजिएगा। अगर इस इन्फॉर्मेशन को आप नहीं जानिएगा, जो अभी हम बताने वाले हैं उसको नहीं जानिएगा, तो आपको बहुत ही प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, आपको बहुत ही प्रॉब्लम में आप चले जाइएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि आखिर क्या करना होता है कि ताकि आपका स्टेज टू का भी admit card आए। क्या करना होता है कि स्टेज टू का भी admit card आए। तो स्टेज टू के admit card के लिए सबसे पहले यहाँ पे लिखा गया है Coastguard के द्वारा कि based on the performance in the computer based online examination, based on the performance in the computer based online examination, a merit list will be prepared and e-admit card for stage 2 will be issued as per the vacancy available and ratio decided by Indian Coast Guard। यानी कहने का मतलब है कि स्टेज टू का जो admit card आएगा वो तभी आएगा वो आपके जो आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन में आपने परफॉर्म किया होगा, यानी ऑनलाइन एग्जामिनेशन में जितने आपने स्कोर किया होगा उसके मेरिट के अनुसार, और जितने भी आपको इंडियन Coastguard जो वैकेंसीज का रेशियो प्रोवाइड करवाएगा उसके अनुसार ही आपका जो आपका स्टेज टू का admit card आएगा, ठीक है। ये पॉइंट आपको समझ में आ गया कि इंडियन Coastguard जितना रेशियो डिसाइड करेगा और आपके जितने मेरिट लिस्ट में परफॉर्मेंस होंगे आपके, यानी जितना आपको ऑनलाइन कंप्यूटर टेस्ट में आपके जो परफॉर्मेंस होंगे उसके अनुसार आपका स्टेज टू का admit card आएगा, ठीक है। तो ये तो आपको समझ गया कि आपको admit card कब आएगा, लेकिन admit, admit card किन बच्चों का आएगा, कैसे आएगा, इनको यहाँ पे आप समझेंगे, जो कि यहाँ से आपका स्टार्ट है।
लिखा गया है कि if the short listed sorry if the candidate is short listed for stage two, अगर कोई भी कैंडिडेट, अगर एनी कैंडिडेट अगर आपका शॉर्ट लिस्टेड हो जाते हैं, कहने का मतलब है कि आप अगर इसको क्रैक कर पाते हैं, एग्जामिनेशन को मेरिट लिस्ट में आ जाते हैं, तो आपका स्टेज टू यानी if the candidate is shortlisted for stage two then he will be required to upload additional document as mentioned in para six four and para six five। यानी कोई भी कैंडिडेट अगर आपके स्टेज टू में स्टेज टू के लिए शॉर्टलिस्टेड हो जाते हैं तो उनको कुछ आपके डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना पड़ेगा जो कि आपके पैरा सिक्स में सी मतलब पैरा सी के फोर में और पैरा सी के आपके फाइव में दिए गए हैं। तो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं उनको भी हम जस्ट इसके बाद जानेंगे, तो पहले और भी आगे सुन लीजिए। E admit card for stage two will not be generated, ध्यानपूर्वक सुनिएगा, e admit card for two stage two will not be generated. E admit card जो होंगे आपके स्टेज टू के वो आपको नहीं जनरेट किया जाएगा, यानी आपको नहीं दिया जाएगा till the additional document are uploaded by the candidates within the time period mention on the coast guard website. यानी कहने का मतलब कि आपको जो आपको टाइम दिया जाएगा इंडियन Coastguard के द्वारा, और उतने दिन के अंदर आप अगर डॉक्यूमेंट्स को अपलोड नहीं करते हैं तो आपके स्टेज टू का admit card नहीं आएगा। भले ही आपके मेरिट लिस्ट में नाम है, आप भले ही फर्स्ट एग्जामिनेशन को फर्स्ट स्टेज को क्रैक कर लिए हैं, फिर भी आपके मेरिट लिस्ट में नाम सॉरी आपका admit card नहीं आएगा, आपका admit card नहीं आएगा। किस कंडीशन में? जब आप जितने भी time period Indian coast guard के द्वारा प्रोवाइड करवाए गए हैं उससे पहले अगर आप सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड नहीं कर देते हैं तब, ठीक है। चलिए ये आपको समझ में आ गया। और कौन से कौन से डॉक्यूमेंट्स है जस्ट अभी हम आपको बताएंगे, जस्ट थोड़ी देर बाद आपको बताएंगे। और एक नेक्स्ट आने वाले वीडियोस में हम आपको बताएंगे कि क्या आपको डॉक्यूमेंट वहां पर लेके जाना है, क्या आपको डॉक्यूमेंट पहले सबमिट करना है वो अभी बताएंगे, और क्या डॉक्यूमेंट आपको वहां पर लेके जाना है वो आपको बाद में बताएंगे। इसके लिए कहते हैं बच्चे पूरा वीडियो कंप्लीट सुनिएगा, आपको एक भी डाउट नहीं रहेगा, सब आपको क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे कि e admit card for stage two will not be generated till the additional, sorry यहाँ पे क्या पढ़ रहे थे हम, यहाँ पढ़ रहे हैं। चलिए the duration for stage two, जो आपका स्टेज टू का ड्यूरेशन होगा वो एक से दो दिन का होगा। बहुत बढ़िया बात है, यहाँ पे सुनिएगा कि एक से दो दिन तक वहाँ पे आपको स्टेज टू का ड्यूरेशन होगा, यानी एक से दो दिन तक आपको वहाँ पे स्टेज टू आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा, ठीक है। Stage two involves following test, stage two जो होंगे वो कुछ टेस्ट को इन्वॉल्व करते हैं which are not qualifying in nature, जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर में होते हैं, sorry which are only qualifying in nature, जो कि सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर में होते हैं। क्वालिफाइंग इन नेचर कहने का मतलब या तो फेल या तो पास, या तो फेल या तो पास, यानी ऐसा कुछ नहीं है कि पचास परसेंट ला देना है और सत्तर परसेंट ला देना है, ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको सिंपली फेल होता है या फिर क्या होता है बच्चे आपका पास होता है, फेल हो जाइए या फिर पास हो जाइए, बस दो, यानी सिंपली कहने का मतलब क्वालिफाइंग नेचर में या तो आपका हुआ या तो आपका नहीं हुआ, इस टाइप के नेचर में होते हैं स्टेज टू। तो इसका मतलब ये नहीं समझिएगा कि स्टेज टू का अलग से आपका मेरिट लिस्ट निकलने वाला है, या तो आप वहाँ पे पास कर जाइएगा या तो वहाँ पे आपको फेल हो जाएगा, ठीक है। यही दो चीज़ होने वाले हैं, ऐसा नहीं है कि स्टेज वन की तरह आपका मेरिट लिस्ट कुछ आएगा, समझ, मेरिट लिस्ट तो आएगा ही, कहने का मतलब कि नंबर वाइज ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि आप सात मिनट का रेस है, अगर जितने मिनट का रेस है हम आपको बताएंगे, अगर मान लेते हैं कि सात मिनट का रेस है, आप उसको अगर पाँच मिनट में मार दिए तो आपका इस, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि आप सबसे पहले आ गए और आपका पक्का हो ही जाएगा। ऐसा कुछ नहीं होता है कि आपने सात मिनट टाइम मिल रहा है, आप सात मिनट में मारिए, छः मिनट में मारिए, जल्दी मार दीजिए, उतने टाइम पर मारना है आपको, बस ज़्यादा समय नहीं लेना है, समझ रहे हैं। सिंपली पास और फेल नेचर का होता है, कोई इसमें मार्क्स का कोई भागीदारी नहीं होता है, ठीक है। तो इस एक, एक से दो दिन का होता है और पास और फेल नेचर का होता है, ठीक है। ये आपको समझ में आया। और यहाँ पे समझना है अब कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको पैरा सिक्स फोर और पैरा सिक्स सी के अनुसार आपको अपलोड करने होंगे इंडियन Coastguard के वेबसाइट पर, ताकि आपके बच्चे admit card आ सके स्टेज टू के लिए। आइए समझते हैं कि हमारा जो admit card होगा, यानी हम admit card लेने के लिए हमको क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे लिखा गया है कि document to be uploaded if shortlisted for stage two, यानी आप अगर स्टेज टू के लिए शॉर्टलिस्टेड हो जाते हैं तो आपको कौन से कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। पहला है if the candidate is shortlisted for the stage two, अगर आपका कैंडिडेट जो है आप अगर शॉर्टलिस्टेड हो जाते हैं स्टेज टू के लिए रिक्रूटमेंट प्रोसेस यानी स्टेज टू के रिक्रूटमेंट प्रोसेस के लिए, तो then he will be required to upload following certificate as per the post applied, यानी वो जिन पोस्ट के लिए अप्लाइड किए हैं उनके लिए अलग अलग टाइप के सर्टिफिकेट अप्लाई करने होंगे, सॉरी अलग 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 टाइप के सर्टिफिकेट अपलोड करने होंगे। क्या क्या है अपलोड करने तो वो देख लीजिए। ऑल कैंडिडेट्स, ऑल कैंडिडेट्स में क्या आते हैं, डीबी, जीडी, यांत्रिक सभी आ जाते हैं। तो यहाँ पे अलग से डीबी जीडी के लिए दिया गया है और अलग से यांत्रिक के लिए दिया गया है। तो बच्चे ऐसा कमेंट में बिल्कुल नहीं लिखिएगा कि सर डीबी के लिए बताइए, डीबी के लिए कहाँ चला गया, तो डीबी के लिए ऑल कैंडिडेट में आ जाता है कि डीबी के लिए सिंपली क्या करना है, ठीक है। आइए समझते हैं। पहला है आपका formula for conversion of CGPA और grade into percentage for class tenth if applicable, यानी अगर आप कोई बच्चे अगर क्लास टेंथ से एप्लीकेबल है, क्लास सॉरी क्या है फार्मूला फॉर क्लास टेंथ, यानी कहने का मतलब आपका कोई भी बच्चे ने अगर सीबीएसई से एग्जाम दिया होगा तो उनका सीजीपीए में आया होगा, तो उनको क्या करना है, इसको बच्चे परसेंटेज में कन्वर्ट करके लिखना पड़ेगा। वहाँ पे आपको दिया जाएगा ऑप्शन, वहाँ पे आपको ऐसा करना पड़ेगा, ठीक है। If applicable है, if applicable यानी कहने का मतलब ऐसा आपको एप्लीकेबल होगा तब। आप अगर बिहार बोर्ड से पास किए तो आपको सिंपली परसेंटेज होगा, नंबर दिया रहेगा, आप उसको परसेंटेज में कन्वर्ट करके लिख दीजिए। हाँ एक और बात ध्यान रखिएगा, अगर नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव आता है, अगर वहाँ पे पॉइंट में लिखने का अगर आपको है वहाँ पे तो फाइव नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव आता है तो आप नाइन्टी फाइव पॉइंट फाइव लिखिएगा। अगर आपको सिक्सटी नाइन पॉइंट नाइन आता है तो सिक्सटी नाइन पॉइंट नाइन ही लिखिएगा, सेवेंटी नॉट लिख दीजिएगा, सेवेंटी लिखिएगा, वहाँ पे चेक किया जाएगा, आपको रिजेक्टेड कर दिया जाएगा, सिंपली रिजेक्ट कर दिया जाएगा, कोई आपका बात नहीं सुना जाएगा। ध्यानपूर्वक रखिएगा बच्चे, ये सब गलती बिल्कुल नहीं की जाए। सिक्सटी नाइन पॉइंट नाइन है तो है, मेरा इतना ही है तो इतना ही है, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं है, नहीं इससे ज़्यादा हम लिखेंगे, ठीक है। चलिए ये आपको समझना है, बिल्कुल समझना है, नहीं तो नहीं आप ऐसा कर देते हैं बच्चे तो बिल्कुल आपको वहाँ से निकाल दिया जाएगा, तो आपको इस बात को ध्यान में रखते चलना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। और बच्चे आपको हम इतनी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, तो आप जरूर वीडियो को लाइक कीजिएगा प्लीज़, आप अच्छे एक पॉजिटिव कमेंट कीजिएगा हमें, ताकि हम भी मोटिवेट हो सके, ठीक है। और अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को भी अच्छे Subscribe कर लीजिएगा। वैसे हम बीच में इन चीज़ को नहीं बोलते हैं लाइक Subscribe करने के लिए, लेकिन फिर भी हम आज आपको बोल रहे हैं क्योंकि बच्चे हम मेहनत से आपको बता रहे हैं कोई भी चीज़, तो आप इसको फॉलो करें और आपको बिल्कुल इससे लाभ होगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि NOC for government organisation if the candidate is employed, यानी कहने का मतलब आपको एनओसी आपको देना पड़ेगा पड़ेगा गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन से। तो एनओसी कैसा होता है थोड़ा सा आपको बता दें कि देखिए ये एनओसी जो होता है नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है और इसका सिंपली मतलब होता है आपको वहाँ पे फॉर्मेट दिया जाएगा Coastguard के साइड पे, अभी नहीं दिया गया है तो आपको हम दे देंगे फॉर्मेट वहाँ से चेक करके, ठीक है। उसके लिए टेंशन नहीं लेना है। आपको Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिएगा, Telegram Channel कहाँ पे बच्चे, Telegram Channel, Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, आपको वहाँ पे आपको सभी चीज़ के जो जो डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे वहाँ पे आपको मिल जाएंगे, समझ रहे हैं, ठीक है। चलिए Telegram Channel को ज्वाइन करके वहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट्स आपको मिल जाएंगे। चलिए ये, ये एनओसी का मतलब होता है कि इसमें कहने का मतलब होता है सिंपली कि आपको बताता है गवर्नमेंट कि आपके जितने जो आपको दस्तावेज जो दिए हैं, आप जितने सर्टिफिकेट्स को लगाए हैं वो सभी क्या है, ओरिजिनल है, सभी क्या है आपके माननीय है, यानी कह सके कि आप वो सब वैलिड है, क्या है, वैलिड सर्टिफिकेट है, कोई इसमें त्रुटि नहीं है, कोई खराबी नहीं है, ठीक है, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, ठीक है। चलिए ये भी आपको एप्लीकेबल होगा तभी आपको देना होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है आपका additional marksheet for class tenth. अगर आपको एडिशनल मार्कशीट यानी मार्कशीट जो है आपका क्लास टेंथ का वो भी आपको वहाँ पे देना पड़ेगा, आपको वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, ऑप्शन वहाँ पे मिलेगा आपको वहाँ पे डालने के लिए, ठीक है, if applicable यानी जिनका एप्लीकेबल है, ठीक है। नेक्स्ट क्या आपका Navik GD candidates, Navik GD candidates के लिए क्या क्या डालना है कि उनका फिर से वही कन्वर्जन करना है आपको सीजीपीए से परसेंटेज में, वहाँ पे ऑप्शन में आपको भरना पड़ेगा सीजीपीए से परसेंटेज में, साथ ही साथ आपको क्लास ट्वेल्थ के मार्कशीट, क्लास ट्वेल्थ के मार्कशीट और क्या कहा जाए additional marksheet for class twelfth, additional marksheet for class twelfth कहने का मतलब सिंपली कि अगर आप ट्वेल्थ के जगह पे कुछ जैसे डिप्लोमा भी बच्चे कर लेते हैं, आईटीआई भी कर लेते हैं इस टाइप से, तो उसका मतलब ये भी हो सकता है। और इसका मतलब हो सकता है कि जैसे आपने अगर कुछ जैसे आपने ट्वेल्थ में थोड़ा सा आपको बैक लग चुका है, ट्वेल्थ में आपने फेल किया है, तो आप जो एक्स्ट्रा जो थोड़े जो, जो भी आपके पर्टिकुलर सब्जेक्ट का जो ज्ञान देते हैं उसका जो अलग से मार्कशीट आता है, तो उस टाइप से भी आप एडिशनल मार्कशीट भी कह सकते हैं उसको, ठीक है। तो आपको सिंपली अगर ट्वेल्थ का मार्कशीट है तो वहाँ पर आपको ट्वेल्थ का मार्कशीट देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए ये नेक्स्ट क्या है, यांत्रिक आपको कैंडिडेट के लिए, यांत्रिक कैंडिडेट के लिए भी वही है कि सीजीपीए से आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स को। और आपको वही देखिए क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स को मान लेते हैं अगर आप बिहार बोर्ड से किया रहते हैं तो ऐसा आपको सीजीपीए से आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करने का क्या जरूरत है, कोई जरूरत नहीं है वहाँ पे। लेकिन ऐसा अगर मान लेते हैं आप बिहार बोर्ड से नहीं किए रहते हैं तब अब तो आपको एप्लीकेबल होगा, यानी तब तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे भी ट्वेल्थ के हैं क्या बच्चे एप्लीकेबल हैं कि आपको देना पड़ेगा, ठीक है, आपको कन्वर्ट करके बताना पड़ेगा। सिमिलरली क्या है यांत्रिक वाले को और क्या करना है, यांत्रिक वाले को जैसे आपको ऑल कैंडिडेट्स में आपको डीबी वाले में उनको टेंथ का सर्टिफिकेट टाइप था और यहाँ पे ट्वेल्थ का था, और यांत्रिक वाले को क्या है, यांत्रिक वाले का डिप्लोमा का था। और आपको अगर कहने के अनुसार अगर Coastguard आपसे मांगता है कि नहीं आप सभी ईयर के और सभी सेमेस्टर वाइज अपने क्या करें मार्कशीट को अपलोड करें, तो ऐसा भी आपको वहाँ पे मांगा जा सकता है। तो आप इसको भी तैयार करके रखिएगा कि ईयर वाइज और सेमेस्टर वाइज डिप्लोमा का आपका मार्कशीट ये कहाँ से निकलेगा आप सोचिएगा। तो देखिए ये आपको निकल जाएगा, आप जिस भी कॉलेज से जिस भी इंस्टीट्यूशन से आपने किया है डिप्लोमा तो वहाँ से आपको निकल जाएगा। जैसे आपको सेमेस्टर वाइज रिजल्ट आया होगा तो आपको वो सभी रिजल्ट होंगे आपके पीडीएफ फॉर्म में होंगे, किसी भी फॉर्मेट में होंगे आपको, तो बस उसी को अपलोड कर देना है, समझ रहे हैं।
चलिए, और आपको ओवरऑल डिप्लोमा का जिसने आपको ग्रेड मिला होगा, जहाँ पे आपका ओवरऑल परसेंटेज होगा, सीजीपी होगा, तो वो आपको वो भी अपलोड करने के लिए कहा जाएगा, ठीक है। तो ये डॉक्यूमेंट्स थे क्या बच्चे स्टेज टू के अपलोड करने के लिए, यानी आपके एग्जामिनेशन से पहले, यानी वहाँ पे जाने से पहले, ठीक है। नेक्स्ट कुछ और बातें करेंगे यहाँ पे कि एक और पॉइंट है यहाँ पे कि list list of optional document, जो ऑप्शनल डॉक्यूमेंट होंगे, जैसे यहाँ पे पैरा सिक्स का सी फोर है ये, उसी तरह पैरा सिक्स का फाइव है। इसमें क्या कहा जा रहा है कि ऑप्शनल डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं कैंडिडेट्स के द्वारा जो शॉर्टलिस्टेड होंगे स्टेज टू के लिए। जैसे ऑप्शनल डॉक्यूमेंट में आपके स्पोर्ट्स कोटा यानी स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, जैसे मान लीजिए कोई बच्चे स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट से होंगे जिन्होंने स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट वहाँ पर लगाया होगा, तो वो स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको अपलोड करेंगे। ऐसा अगर होगा, मान लीजिए जिस भी सिलेक्टेड गेम्स के लिए उनका स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट होगा तो वो उनको लगाना पड़ेगा। सिमिलरली क्या है कि death certificate to of deceased coast guard personnel, यानी उनके घर में अगर उनके कोई भी अगर Coastguard में Coastguard के ड्यूटी के दौरान कोई भी घटना से वो अगर डेथ कर गए होंगे तो उनको उस उस चीज़ के लिए सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा, उनको उस चीज़ के लिए सर्टिफिकेट वहाँ पे देना पड़ेगा ताकि क्या हो उन्हें कुछ आपको एक्स्ट्रा छूट मिले, ठीक है, समझ रहे हैं, इस टाइप से है। तो चलिए नेक्स्ट क्या है आपका कि ये आपको एनसीसी का, यानी अगर एनसीसी का कोई भी ग्रेड है आपके पास, ए बी सी ग्रेड है, अगर आपको वहाँ पे अगर मांगा जा रहा है कि एनसीसी का ग्रेड आप लगा सकते हैं ताकि वहाँ पे क्या हो आपको छूट मिलेगा, तो आप ये भी आप वहाँ पे जरूर लगा सकते हैं। एनसीसी का लगाते हैं, अगर ए बी सी कोई भी सर्टिफिकेट लगाते हैं तो आपको वहाँ पे जरूर छूट मिलता है। तो इस इस टाइप से भी यहाँ पे कहा गया कि अगर एप्लीकेबल हैं आप इसके लिए तो आप इसको वहाँ पर भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब आपके क्या थे डॉक्यूमेंट टू थे अपलोड करने के लिए। और जैसे ही आपके जो आपके फॉर्म भरने के लिए बच्चे फॉर्म भरने के लिए आपके फर्स्ट एग्जाम के बाद, फर्स्ट स्टेज के बाद जैसे ही Coastguard के द्वारा निकलेगा फॉर्मेट कि हाँ ये सभी चीज़ आपको भरने हैं, तो वहाँ पे आपको और भी चीज़ सब चीज़ समझ में आता जाएगा, ठीक है। जैसे जैसे हमने आपको यहाँ बता दिया कि ये ये सब चीज़ें भरने हैं, जब वहाँ पे आपको कॉलम देखिएगा तो आपको सारे चीज़ समझ में आ जाएंगे कि हाँ ये सर ने बताया था, तो ये सभी चीज़ को वहाँ पे हमें भर देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या आपका ये कुछ और बातें यहाँ पे करते हैं कि in case of S T S C O B C non creamy layer E W S, कहने का मतलब सिंपली इस पैराग्राफ में ये कहा जा रहा है कि आपका जो अगर O B C S T S C से हैं आप, तो आपको क्या करना पड़ेगा बच्चे की जो सर्टिफिकेट आपने एस टी एस सी वाले को लिया है, मान लेते हैं अगर आपका एस टी एस सी से आपका सिलेक्शन हुआ है तो आपको उसका सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। साथ ही साथ जो ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे होंगे उनको भी उस चीज़ का सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। तो तो क्या बच्चे कि जो भी बच्चे ई डब्ल्यू एस से अगर किए होंगे जिनका ई डब्ल्यू एस से सीट मिलेगा तो उन्हें भी क्या करना पड़ेगा, ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना पड़ेगा। और याद रखिएगा कि ई डब्ल्यू एस का जो सर्टिफिकेट अपलोड करना है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के फॉर्मेट में होना चाहिए, यानी not other format will be entertain, यानी कोई अदर फॉर्मेट में नहीं लिया जाएगा। और जो फॉर्मेट है आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वाला, उस फॉर्मेट का आपको अवेलेबल है इंडियन कहाँ पे format available on Indian coast guard website, Indian coast guard coast guard website पर आपको फॉर्मेट अवेलेबल है, आप जाइए उसके फॉर्मेट को डाउनलोड कीजिए और उस पर क्या कीजिए अपना ई डब्ल्यू सर्टिफिकेट बनवाइए, ठीक है। ठीक है, तो समझ में आ रहा है आपको क्या करना है। उसी तरह आपके जो ओबीसी होंगे उनके लिए भी जो आपका फॉर्मेट होगा वो आपके अवेलेबल है कहाँ पे बच्चे, आपके इंडियन Coastguard के साइट पे, तो वहाँ पे जाइए, उस सर्टिफिकेट को लीजिए, डाउनलोड कीजिए और उस सर्टिफिकेट को बनाइए और वही पर्टिकुलर सब सर्टिफिकेट आपको देने पड़ेंगे। तो ये दो आपको बहुत मेहनत वाला काम है, थोड़ा सा इसके लिए थोड़ा सा दौड़ धूप करना पड़ता है, तो आप इस दोनों काम को कीजिए। एस टी एस सी वाले अलग से अपना सर्टिफिकेट बनवाइए, ओबीसी वाले भी अलग से सर्टिफिकेट बनवाइए, ई डब्ल्यू एस वाले भी अलग से सर्टिफिकेट बनवा के रखिए, ठीक है, समझ रहे हैं। चलिए ये समझ में आ गया आपको।
नेक्स्ट क्या है आपको, नेक्स्ट क्या है कि जो आपके साइज ऑफ डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे वो 10 से 100 के बी के बीच में होंगे। और date of issue of all upload document S C S T और OBC non creamy layer EWS marksheet education certificate has to be 19 January 2021 और any date prior to 19 January 2021 and the validity of all the documents has to be list up to 31 October twenty 2021 during document verification. कहने का मतलब कि जो आपके ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से, कहने का मतलब जो आपका डॉक्यूमेंट होगा वो 19 जनवरी और आपका कहाँ पे 19 जनवरी 2021 से पहले का होना चाहिए। और आपका जो उनका ड्यूरेशन डेट होगा, यानी कहने का मतलब जो लास्ट आपका वेरिफिकेशन डेट होगा उनके जो कह सकते हैं एक्सपायरी डेट टाइप का, तो वो कम से कम आपको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से पहले के होना चाहिए। यानी इस दोनों के बीच के डॉक्यूमेंट आपके होने चाहिए, यानी आपके डॉक्यूमेंट पे जो आपका कह सकते हैं डेट जो होगा वो इनके बीच का ही होना चाहिए। समझ रहे हैं? सिंपली इस बात को कहा जा रहा है कि दोनों डॉक्यूमेंट के बीच का जो डेट होगा वो आपको इसी के बीच आपको भरे हुए होने चाहिए, ताकि क्या हो वहाँ पे अगर चेक किया जाए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान तो आपको ये सभी चीज़ एकदम बच्चे ये सभी चीज़ को बारीकी से देखा जाता है, बिल्कुल याद रखिएगा। अगर आप इन सभी में थोड़ा सा मिस्टेक करते हैं तो आपको सिंपली हटा दिया जाएगा, समझ लीजिए सिंपली आपको कैंडिडेट कैंसिल कर दिया जाएगा, समझ रहे हैं। चलिए, और आपको बता दें कि जो भी आपके जो सर्टिफिकेट होंगे वो हिंदी और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में ही होंगे सिंपली, बस दूसरा कोई लैंग्वेज नहीं, हिंदी हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में ही होंगे। अगर आपका सर्टिफिकेट कोई अदर लैंग्वेज में है तो आप उसको कन्वर्ट करवाइए हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में। यहाँ पर सिंपली लिखा गया है कि candidate to be uploaded both original and originals and English transaction of document if the document in any other language than English और हिंदी, यानी कोई अदर लैंग्वेज हो इंग्लिश और हिंदी को छोड़कर। यहाँ पर देखिए ऊपर लाइन में लिखा गया है कि all documents uploaded must be in Hindi और इंग्लिश, सभी डॉक्यूमेंट्स हिंदी और इंग्लिश में ही होने चाहिए, समझ रहे हैं। ये सभी चीज़ आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ते हैं। कब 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 अपलोड करने पड़ते हैं? स्टेज 2 से पहले, जब आपको स्टेज 1 का रिजल्ट आता है और आपको admit card आने से पहले ये सभी चीज़ अपलोड किया जाता है। आपको इंडियन Coastguard के साइट पे नोटिफिकेशन आएगा, आप वहाँ से भी चेक करते रहिए और हमसे भी क्या करिए बच्चे, ट्यून रहिए, यहाँ से आपको सभी चीज़ की इन्फॉर्मेशन मिलते रहेंगे, ठीक है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं फिजिकल में क्या करना पड़ेगा, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक था। नेक्स्ट हमारा क्या टॉपिक था, ये सभी आपके इतने बड़े टॉपिक हमने समझाया आपको, ये पहले के लिए था। देखिए यहाँ छोटा सा लिखा हुआ है लेकिन आपको हमने कितने सारे समझाया चीज़, समझ रहे हैं। और आपको यहाँ पे फिजिकल में क्या करना होगा ये आपको लिखा हुआ है, फिर इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस के बारे में लिखा गया है। तो फिजिकल में क्या करना पड़ेगा इससे बात करते हैं। फिजिकल में क्या करना पड़ेगा, फिजिकल में हमें क्या करना पड़ेगा, physical fitness test. Physical fitness fitness test जो होता है वो भी फेल और पास का होता है, ठीक है। यहाँ पे सिंपली फेल होइएगा या तो पास होइएगा, कोई आपको एक्स्ट्रा मार्क्स सोर्स नहीं मिलता है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि candidates undergoing PFT will do so at their own risk, यानी जो पीएफटी कर रहे होंगे कैंडिडेट वो अपने ओन रिस्क पे, यानी खुद के रिस्क पे करते होंगे, खुद के रिस्क पे कर रहे हैं। अगर उसके दौरान उनको अगर पैर वैर टूट जाता है, कुछ भी होता है, तो इनका रिस्क वो खुद का होगा, ठीक है। यहाँ पे सिंपली कह दिया जा रहा है, समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट है कि all candidates are advise to be possession of sport shoes, T shirt, trouser etc, यानी ये सभी चीज़ आपको होने चाहिए आपको वहाँ पे पीएफटी के दौरान, समझ रहे हैं। नेक्स्ट क्या है आपका, the PFT consist of, PFT में आपको क्या क्या होगा, तो पीएफटी में आपका होगा 1.6 kilometre running completed in 7 minute, सात मिनट के अंदर, सात मिनट के अंदर बच्चों 1.6 किलोमीटर आपको रनिंग करना है। और ये बहुत ही सिंपल रनिंग है बच्चे, आप अगर मेहनत करते हैं रात दिन सुबह उठ के, सिंपली आप एक टाइम भी अभी करते हैं, जैसे हमने जो कट ऑफ का क्राइटेरिया बताया है तो उन सभी कट ऑफ के क्राइटेरिया में हमने दो क्राइटेरिया बताया है, उन जो बच्चे जिस कट ऑफ के क्राइटेरिया के अंदर है वो उस टाइप से मेहनत करेंगे। जो बच्चे पहले कट ऑफ क्राइटेरिया के अंदर है वो सिर्फ एक टाइम सुबह या फिर शाम में दौड़े, और जो कट ऑफ बच्चे दो दोनों उस लास्ट वाले क्राइटेरिया के अंदर है, दूसरे क्राइटेरिया के अंदर है, वो सुबह शाम दोनों दौड़े, ताकि क्या हो उनका आपका जो रेस होगा उनका क्या होगा ज़्यादा अच्छा क्या होगा, ज़्यादा अच्छा से उनका परफॉर्मेंस बढ़ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि ट्वेंटी स्क्वाट्स अप, यानी उठक बैठक आपको बीस, बीस उठक बैठक करना है। कितना बच्चे बीस उठक बैठक करना है आपको, ट्वेंटी, ट्वेंटी उठक बैठक, ठीक है, ट्वेंटी उठक बैठक। चलिए, और टेन पुशअप क्या है बच्चे, एंड टेन पुशअप, ठीक है, टेन पुशअप करने हैं, ठीक है। टेन पुशअप करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हैबिट लगाना पड़ेगा, तभी आप पुशअप कर पाइएगा, समझ रहे हैं। चलिए यहाँ पे क्या है कि all three test of PFT are to be carried out in continuity without any break. बहुत बढ़िया बात यहाँ पे लिखा गया है, इस चीज़ को ध्यान से सुनिएगा, इस चीज़ को ध्यान से सुनिएगा। बच्चे क्या करते हैं, इसको क्या करते हैं, मिसरीड करके छोड़ देते हैं, वो समझ ही नहीं पाते हैं कि आखिर हमें करना क्या था वहाँ पे। देखिए बच्चे क्या करते हैं, कुछ कुछ को क्यों छाटा जाता है, क्योंकि ये ये जो बच्चे यहाँ पे जो लाइन लिखा गया है भाई, देखिए Coastguard जो होते हैं, कोई भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन होते हैं, वो लगभग चीज़ को क्लियर कर देते हैं, ताकि क्या हो किसी प्रकार का बच्चे वहाँ पर कोई आपका त्रुटि ना करे, ठीक है। अगर कोई करते हैं तो उनको छाटने का, उनको कितने भी तरीके से छाटे, वो हर एक उनके पास रीजन रहता है बच्चे, समझ रहे हैं। आप कोई भी अपने रीजन बताइएगा वो आपके नहीं सुनेंगे, ठीक है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि ऑल थ्री टेस्ट, सभी टेस्ट जो पीएफटी के होंगे वो कंटिन्यूअस मैनर में होंगे, यानी लगातार होंगे, कोई ब्रेक इनके बीच नहीं दिया जाएगा। No any break, any break in the three test will lead to failure the PFT. अगर आपको इन तीनों के बीच कोई भी आपको आपका जो ब्रेक लगेगा, कोई भी ब्रेक आप अगर लेते हैं तो आपको फेलियर माना जाएगा, यानी आपको पीएफटी से छांट दिया जाएगा, पीएफटी से हटा दिया जाएगा। तो इस पॉइंट को बेहद ही इंपॉर्टेंट पॉइंट से इसको ध्यानपूर्वक रखिएगा, ध्यान में रखिएगा और इस चीज़ को वहाँ पर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। आपको ब्रेक नहीं लेना है, समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इनकंसिस्टेंट परफॉर्मर की, कि इनकंसिस्टेंट परफॉर्मर क्या होता है। तो यहाँ पे इनकंसिस्टेंट परफॉर्मर के बारे में कहा जा रहा है कि inconsistent performer are those candidate whose percentage scored in online examination is 30% or more than the percentage secured in qualifying boards और डिप्लोमा एग्जामिनेशन। यानी ये जो झंझट लिखा हुआ है यहाँ से यहाँ तक बहुत सारे बच्चों को नहीं समझ में आएगा, कोई बात नहीं, इसको समझना भी नहीं है, अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। अब आपको देखिए जो एग्जाम्पल्स यहाँ दिया गया है, इस एग्जाम्पल को समझ लीजिए, आपको सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, सारे जो आपके डाउट होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि if the Navik GD candidates, अगर नाविक जीडी कैंडिडेट्स स्कोर्स करता है 110 मार्क्स, अगर नाविक जीडी कैंडिडेट्स, अगर एग्जांपल जीडी को लेकर बताया जा रहा है कि अगर नाविक जीडी का कैंडिडेट जो है वो 110 मार्क्स स्कोर कर लेता है, यानी सेक्शन वन में 60 मार्क्स एंड सेक्शन टू में 50 मार्क्स, यानी thereby scoring hundred percentage in the written examination, यानी वो 100% मार्क्स को स्कोर कर लेता है, 100% मार्क्स को स्कोर कर लेता है, ठीक है। If the aggregate percentage of the candidate in twelfth class is seventy percent, यानी अगर उनका एग्रीगेट जो परसेंटेज होगा, एग्रीगेट परसेंटेज उनका क्लास ट्वेल्थ में सेवेंटी परसेंट होगा। ये इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस जो होते हैं बच्चे वो बहुत रेयर ही मिलते हैं, ऐसा कुछ होता नहीं है। सौ बताइए सौ परसेंट मार्क्स कौन ला देता है, बताइए सौ परसेंट मार्क्स को जल्दी आ पाता है क्या? नहीं आ पाता है, रेयर केस में ही आता है, ठीक है। तो जो आपका है जो बच्चे क्या है आपका जो 100% मार्क्स ला देते हैं तो उनका क्या होता है, अगर उनका ट्वेल्थ में 100% मार्क्स उन्होंने रिटन एग्जामिनेशन में लाया और उनका ट्वेल्थ में अगर 70% मार्क्स है या फिर 70% से कम एग्रीगेट परसेंटेज है उनका, तो, तो उनको हम इनकंसिस्टेंट परफॉर्मर मानते हैं। Coast Guard का कहना है कि अगर इनका 100 मार्क्स आ रहा है रिटन एग्जामिनेशन में और उनका जो ट्वेल्थ में है वो 70% से कम है एग्रीगेट परसेंटेज और 70% से, तो क्या है बच्चे उनका अगर, अगर ट्वेल्थ का जो एग्रीगेट परसेंटेज है वो 70% से कम है या फिर कह सकते हैं लेस देन 70% होगा, तो क्या होगा बच्चे उनको हम इनकंसिस्टेंट परफॉर्मर मानते हैं। ठीक है, तो there will be additional test, तो उनके लिए होगा क्या, उनको इनकंसिस्टेंट परफॉर्मर मान लिए तो उनको तो कोई बच्चे कोई मेडल नहीं दिया जाएगा, उनको मेडल नहीं दिया जाएगा तो उनके साथ क्या किया जाएगा, तो उनके साथ क्या किया जाएगा उसको नेक्स्ट यहाँ पे लिखा जा रहा है, उनको लिखा जा रहा है Coast Guard के द्वारा कि उनके साथ हम क्या करेंगे कि this there will be additional written examination, तो उनका क्या होगा एडिशनल रिटन एग्जामिनेशन होगा। ठीक है, उनके लिए लीजिए नया टेंशन बढ़ा दिया इन्होंने, इन्होंने कहा दिया है कि there will be additional written examination, उनका एक एडिशनल रिटन एग्जामिनेशन होगा इनकंसिस्टेंट परफॉर्मर का। This test will be held after qualifying PFT और document verification for only inconsistent performer. और ये बहुत बढ़िया बात उन्होंने कहा कि ये जो होगा पीएफटी के बाद होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद होगा, तो ये बढ़िया बात उनके लिए था और बच्चों के लिए बहुत बेकार बात था। क्यों बेकार बात था, क्योंकि सभी चीज़ देने के बाद उनको फिर से एक टेस्ट देना पड़ेगा और उसमें अगर क्वालिफाई नहीं हो पाते हैं तो लीजिए उनका सब मेहनत किया गया बर्बाद हो गया। ठीक है, तो लिख यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो पीएफटी होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा इसके बाद ये टेस्ट लिया जाएगा और बच्चों का, और this test is only of passing marks, कहने का मतलब ये सिंपली पासिंग मार्क्स के लिए होगा। ये बढ़िया बात है, ये इनके लिए फर्स्ट पॉइंट है, ये सिर्फ पासिंग मार्क्स के लिए होगा, ऐसा नहीं कि इसमें एकदम इतना कट ऑफ लाना है तभी मेरा होगा, ऐसा कुछ नहीं कि पासिंग मार्क्स कुछ सेट किया जाएगा, इतना मार्क्स ला देते हैं तो आपका क्या होगा, ये आपको समझ लीजिए आपका ये टेस्ट क्वालिफाई कर लिया आपने, आपका पहला सेक्शन 2 भी आपका क्या हो गया कंप्लीट हो गया, समझ रहे हैं। अब देखिए this test is only for passing marks, passing marks के लिए होगा and will be similar to the written examination test. तो ये क्या बच्चे आपका ये जो टेस्ट होगा वो similar to written examination test, यानी रिटन एग्जामिनेशन टेस्ट जो होगा written examination similar to the written examination test at stage one, stage one में जो आपका रिटन एग्जामिनेशन टेस्ट लिया गया है उसके अनुसार होगा। जो आपका स्टेज 1 में रिटन टेस्ट लिया गया है उसके अनुसार आपका यह किया जाएगा। जैसा आपको लेवल वहाँ तक क्वेश्चंस का था वहीं भी यहाँ पे भी उस टाइप के ही क्वेश्चंस के लेवल दिए जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्या है कि the marks score in this retest, यानी इस जो रीटेस्ट लिया जाएगा उसमें जो मार्क आपने स्कोर करेंगे the will have no bearing on the final merit list as the merit list will be decided only on the written examination of stage one। यानी कहने का मतलब है कि जो आपका जो मार्क्स इसमें अगर आप स्कोर करते हैं तो वो आपको मेरिट लिस्ट में नहीं कंसीडर किया जाएगा, और जो मेरिट लिस्ट में मार्क्स कंसीडर किया जाता है वो सिर्फ स्टेज 1 का मार्क्स होता है। यानी इसमें आपको सिर्फ पास होना है और कितना भी मार्क्स ला दीजिए आप, इसमें भी अगर 100% ला देते हैं तो उसमें आपको मेरिट लिस्ट में कोई कंसिडरेशन इसका नहीं होगा, सिर्फ आपको पास माना जाएगा और आपको क्वालिफाई माना जाएगा, और आपको जो मेरिट लिस्ट बनता है वो सिर्फ स्टेज 1 के आपके मार्क्स से सिर्फ बनता है, स्टेज 1 के सिर्फ मार्क्स से बनाया जाता है, समझ रहे हैं। However if the candidate fails to pass the reassessment written examination then he will be declared disqualified और fail as his candidature will be cancelled. कहने का मतलब है कि अगर बच्चे इसमें अगर बच्चे इसमें क्या करते हैं क्वालिफाई नहीं हो पाते हैं, फेल हो पाते हैं, फेल हो जाते हैं, तो उनका कैंडिडेचर को कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ये सारे आपके इन्फॉर्मेशन थे स्टेज 2 के रिगार्डिंग। सारे डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करने हैं, पहले कौन से अपलोड करने हैं, बाद में कौन से अपलोड करने हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। और क्या इनकंसिस्टेंट परफॉर्म होते हैं, पीएफटी में क्या करने होते हैं, सेकंड स्टेज में आपको कैसा पीएफटी लिया जाता है, तो इन सभी के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन में दिया है, एक एक पॉइंट्स को हमने क्लियर करके बताया है बच्चे। तो प्लीज़ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिए, ताकि इतने बच्चों को शेयर कर दीजिए वीडियो कि कम से कम बच्चे इस वीडियो पे हमें 500 लाइक्स मिल सके। तो चलिए बच्चे वीडियो को यहीं तक रखते हैं, अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बच्चे बाय बाय।